चलिए नए दिन की शुरुआत कर देते हैं नई मज़ेदार सी रेसिपी के साथ। ये जो आज की मैं रेसिपी लेकर आई हूँ बहुत ही टेस्टी है, crispy है, अंदर से सॉफ्ट है और बनने में काफ़ी इजी है, कम सामान में बन कर के रेडी हो जाती है। Guys welcome back to my channel. I hope आप सब अच्छे से होंगे और अपना ख्याल रख रहे होंगे। वीडियो में आप मेरे साथ लास्ट तक बने रहिएगा। चलिए सबसे पहले गैस पर मैंने कढ़ाई रख दी है, दो छोटे चम्मच इसमें देसी घी डाल दिया है। आप यहाँ पर कुकिंग ऑयल ले सकते हैं जो आप घर पर खाते हैं। अब यहाँ पर दो से ढाई कप मैं डाल रही हूँ पानी। मेज़रमेंट के लिए आप कप, कटोरी, ग्लास कुछ भी ले सकते हैं। मैंने मेज़रमेंट के लिए ये कप लिया है तो इसमें ढाई कप नॉर्मल ये पानी डाल दूँगी। अब इसके बाद इसमें हम नमक डाल देंगे। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा। मैं एक चम्मच नमक का डाल रही हूँ। बारीक कटी हुई दो से तीन हरी मिर्ची ली है मैंने, बस वही डाल दूँगी। बच्चों के लिए आप ये नाश्ता बना रहे हैं तो हरी मिर्ची या तीखापन आप कम ज़्यादा कर सकते हैं या फिर पूरा स्किप कर सकते हैं। अब इसमें पानी में एक उबाल आने देना है। गैस एक उबाल के बाद गैस का फ्लेम एकदम लो पर करिए। और ये मैंने यहाँ पर एक कप लिया है लगभग सूजी। ये मेरे पास मोटी वाली सूजी है, आपके पास बारीक वाली है तो आप उसे ही लीजिएगा। मेरे पास ये मोटी सूजी है तो आज का नाश्ता मैं इसी से बनाकर तैयार करूँगी। गैस का फ्लेम एकदम लो पर करते हुए आपको स्पैचुला चलाते हुए एकदम गाढ़ा इसे कर लेना है। दो से तीन मिनट में ही ये गाढ़ा होना शुरू कर देगा। जैसे आप हलवा बनाते हैं, उपमा बनाते हैं, बस उसी तरह का ये दिखने लगेगा। जैसे जैसे आप इसे पकाएंगे ये अपने आप ही पैन को छोड़ देगा। पाँच से सात मिनट इसे गाढ़ा होने में लग जाएगी। तो बस इस तरह से आप इसे बनाएंगे तो इसमें गांठें या लम्स नहीं पड़ेंगी। पानी बिल्कुल परफेक्ट रखिए क्योंकि हमें ये ज़्यादा गाढ़ा वाला नहीं चाहिए। मेज़रमेंट परफेक्ट, क्योंकि मैंने यहाँ पर ढाई कप पानी डाला था, एक एक कप भर के मैंने इसमें सूजी डाल दी है। सूजी पानी ज़्यादा रखेंगे तो अच्छे से फूल जाएगी। तो ये देखिए जब वो टाइट होएगी तो वो एकदम बिखरी बिखरी सी नहीं होगी। वीडियो में इसीलिए मैं कहती हूँ कि हमेशा आप कोई भी कुकिंग की वीडियो देख रहे हैं तो आप पूरा देखिए बिना स्किप किए हुए, जिससे कि आप भी इसे घर पर बनाकर एंजॉय कर पाएंगे और आपकी जो रेसिपी है बिल्कुल भी ख़राब नहीं बनेगी, बिल्कुल परफेक्ट बनकर रेडी होगी। ये देखिए अब मुझे यहाँ पर आठ मिनट हो गए हैं इसे पकाते हुए। इसने अपने आप पैन को भी छोड़ दिया है। गैस को कर देंगे बंद और इसे ऐसे ही यहाँ पर फैला देंगे, स्पैचुला से ढक देंगे और ढक कर इसे पाँच मिनट ऐसे ही रख देंगे। तब तक हम दूसरी तैयारी कर लेते हैं रेसिपी की। यहाँ पर मैंने चार मीडियम साइज़ के उबले हुए आलू लिए हैं। अब आप मेज़रमेंट देख लीजिए, ये जो आलू है ना ये बड़े नहीं हैं, मीडियम साइज़ के मेरे आलू हैं। तो चार मैं आलू ले रही हूँ, इसमें इतने आलू काफ़ी होंगे। और आलूओं को एकदम बारीक कर लेना है। मैं इसे यहाँ पर मैशर से मैश कर लूँगी, आप इसे कद्दूकस से क्रश करके भी ले सकते हैं। बस आलू जो है हमारे एकदम बारीक होने चाहिए, इसमें आलूओं की गांठें या फिर चंक्स नहीं होने चाहिए। ये देख लीजिए आलू हमारे यहाँ पर मैश हो गए हैं। यहाँ पर सूजी ने भी रेस्ट कर लिया है, तो हम इसे डाल देंगे। आलू जो हमने मैश कर रखे हैं उसी वाले टोप में डाल देंगे। स्पैचुला से फैला देंगे। ये थोड़ी सी अभी गर्म है तो ये ठंडी हो जाएगी। अब इसमें मसाला ऐड करेंगे। बारीक कटा हुआ हरा धनिया इसमें जाएगा, ढेर सारा डालिएगा, इससे इसका टेस्ट भी अच्छा आएगा, दिखने में भी सुंदर लगेगा। आधा चम्मच मैंने साबुत जीरा डाला है, एक चम्मच दरदरी कुटी हुई लाल मिर्ची ऐड कर दी है। इसे थोड़ा सा चटपटा ही बनाइएगा तो नाश्ता और भी टेस्टी लगेगा। इसमें एक चम्मच मैं पेरी पेरी मसाला डाल रही हूँ, इससे हमारे नाश्ते का टेस्ट और भी इन्हेंस हो जाएगा। इसके बाद मैं इसमें डाल दूँगी आधा ही चम्मच में डाल रही हूँ नमक का, क्योंकि हमने सूजी में नमक पहले ही ऐड किया था। दो चम्मच यहाँ पर सफ़ेद वाली मैं तिल डाल रही हूँ। ये जो तिल है मेरी भुनी हुई है, कच्ची नहीं है। तो बस इसमें अब हम और ज़्यादा मसाला ऐड नहीं करेंगे। जो हमने मसाले डाले हैं इसी मसाले से ही हमारा नाश्ता एकदम परफेक्ट और ऑसम बन करके रेडी होगा। तो सभी चीज़ों को अच्छे से एक बार मिला लेना है। इसे मसाज देते हुए एक डो जैसा बनाकर आपको तैयार करना है। जो आलू हमने डाले थे वो आलू और सूजी दोनों में एक दूसरे में अच्छे से मिलनी चाहिए। हाथ से स्पैचुला से इसे मिला लीजिए और ये देखिए इस तरह का डो जैसा ये बन करके रेडी हो जाएगा। अब हाथ को साफ़ कर लेंगे। यहाँ पर मैं चाकू ले रही हूँ। इस डो के मैंने तीन हिस्से कर लिए हैं। आप अपने और इसे अच्छे से रोल कर लेंगे, जैसे आप आटे वगैरह का लगाते हैं बस इसी तरह। यहाँ पर भी थोड़ा मोटा लग रहा है तो दो फिर से मैंने यहाँ पर चाकू से इसके साइज़ काट लिए हैं, बराबर हिस्सों में काट लिया और इसे इस तरह से लॉक बना लेंगे अपने हथेलियों की और उंगलियों की सहायता से। ये देखिए इस तरह का बड़ा सा लॉक बना लेंगे। इसकी जो साइड है उसे भी सेट कर लेंगे। अब मैं यहाँ पर इसके सूजी के छोटे-छोटे से बाइट्स बना रही हूँ। आप चाहें तो इसका और भी कोई शेप दे सकते हैं, टिक्की के जैसा बना सकते हैं, या फिर आप इसकी रिंग जैसी भी बना सकते हैं, या फिर जैसे आलू फ्राइज जैसे लंबे-लंबे काट सकते हैं तो उसी तरह से भी बना सकते हैं। तो आपकी मर्ज़ी के हिसाब से आप नाश्ते का कोई भी शेप दे सकते हैं। तो बस आपको कुछ नहीं करना है, इसको काटे हुए हिस्से को लेना है, हथेलियों पर रखकर उंगलियों और अंगूठों से इसे सेट कर देना है। ये बहुत ही ईजीली हो जाता है, ज़्यादा दिक्कत इसमें नहीं आती है क्योंकि जो हमारा डो है बिल्कुल परफेक्ट लगा हुआ है। तो चलिए इसी तरह से ही मैं सारे नाश्ते के पीस बनाकर तैयार कर लेती हूँ। आप इससे इसका और भी शेप दे सकते हैं कोई नाश्ते का, जैसे आप रिंग बना सकते हैं या फिर जैसे आलू की फ्राइज़ होती है ऐसे लंबा लंबा भी काट सकते हैं। तो मैं इसी तरह से ये नाश्ता बनाकर रेडी कर लेती हूँ। और ये जो आज की सूजी बाइट्स की रेसिपी है ना, इसमें आलू थोड़ा कम ज़्यादा या सूजी कम ज़्यादा भी हो जाएगी तो चलेगा, नाश्ता बिल्कुल परफेक्ट बन करके रेडी होगा। तो चलिए इसी तरह से ही मैं सारे सूजी बाइट्स के पीसेस बनाकर तैयार कर लेती हूँ। तब तक आप मुझे बताइए आज की मेरी ये रेसिपी आप कौन सी सिटी से देख रहे हैं। वीडियो पसंद आ रही हो तो लाइक शेयर ज़रूर कर लें। और ये देखिए सारे जो पीसेज हैं नाश्ते के सूजी बाइट्स के बन करके रेडी हो गए हैं। चलिए गैस की तरफ चलते हैं। अब इसे सेकने का एक तरीका है, जैसे गैस पर आप रखेंगे कढ़ाई और इसमें रखिए तेल, और तेल को मीडियम गरम होने दीजिए और इसमें आपने नाश्ते के पीसेस सेट कर दीजिए। और इसे पलटने की बिल्कुल भी जल्दी मत करना, अगर ये आप जल्दी करेंगे तो ये आपके कलछी में चिपक जाएँगे, फूल जाएँगे या फिर वो फट जाएँगे। तो आपको तीन से चार मिनट इसे एक बार पकने देना है एक साइड से। गैस का फ्लेम आपको मीडियम पर करते हुए इसे सेकना है और अच्छे से सेकना है इसका कलर चेंज होने तक। और गैस का फ्लेम आप हाई फ्लेम पर मत करिए, क्योंकि अगर आपने इसे हाई फ्लेम पर तेल को कर लिया है गरम तो आपकी जो सूजी बाइट्स है वो फट जाएगी और उसमें अंदर तेल भी चला जाएगा, यानी वो तेल को एब्जॉर्ब कर लेंगी और आपका तेल भी ये ख़राब हो जाएगा। जो बचा हुआ तेल होता है उसे हम यूज़ कर लेते हैं किसी सब्जी में या फिर पराठे में, तो वो तेल भी आपका ख़राब हो जाएगा। तो चलिए इसी तरह से ही मैं इसे crispy होने तक, इसका कलर चेंज होने तक इसे सेक लूँगी। ये देखिए बिल्कुल भी ये कच्चा नहीं है, एकदम crispy है। वो मैं आपको इसे तोड़ करके भी दिखाऊँगी। कलर देखिए कितना सुंदर आया, परफेक्ट है, एकदम काला नहीं पड़ा है। तो चलिए इसी तरह से ही मैं ये दूसरा बैच भी सेक करके रेडी कर लेती हूँ। गैस का फ्लेम अब देखिए मैंने आपको बताया इसे सेकने का तरीका। जब मेरी गैस का जो कढ़ाई है तेल गरम ज़्यादा हो गया तो मैंने अभी गैस को कर दिया है बिल्कुल बंद, और जो हमारी सूजी वाइट्स के पीसेज हैं इसे मैं इसमें डाल दूँगी, तभी हम इस गैस को चालू करेंगे। और फिर बस दोबारा गैस चालू कर कर इसे लो टू मीडियम पर गैस पर करते हुए उलट पुलट कर crispy होने तक सेक लेना है। एक बार में ही आप ढेर सारे इसमें सूजी बाइट्स डाल सकते हैं, कोई इशू की बात नहीं है। तो चलिए प्लेट लगा देती हूँ। यहाँ पर प्लेट आ गई है और मैं इसे सर्व कर रही हूँ धनिए की और पुदीने की खट्टी और चटपटी वाली चटनी के साथ। इसके साथ ही मैं इसे सर्व कर रही हूँ टोमेटो केचप के साथ। ये दोनों के साथ ही ये जो हमारा नाश्ता है बहुत ही औसम लगता है। और ये जो नाश्ता है टेस्टी भी है, देखने में सुंदर है और crispy है, अंदर से सॉफ्ट है। तो ये लीजिए सूजी बाइट्स भी हमारी बन करके रेडी हो गई हैं। गर्मा गर्म बारिश के सीज़न में एक बार ये ट्राई करना तो बनता है। मैंने एक यहाँ पर हरी मिर्ची भी तल दी थी, यानी जो तेल है उसमें फ्राई कर दी थी, तो बस वो भी मैंने लगा दी है। तो ये लीजिए, ये जो मेरे सूजी बाइट्स की रेसिपी है एक बार घर पर बनाकर ज़रूर ट्राई करिएगा। तो चलिए अब बारी आ गई है इसे तोड़कर आपको दिखाने की। ये देखिए कितनी फूली बनी है, फ्लफी है और ये देखिए हमने इसे टिश्यू पेपर में भी निकाला था, जिससे कि जो एक्स्ट्रा तेल होगा वो निकल जाएगा। ये देखिए बिल्कुल अंदर तक ये सिक गए हैं, बिल्कुल भी ये टाइट नहीं है, एकदम सॉफ्ट बन करके रेडी हुए हैं। आप इसे ग्रीन चटनी या फिर टोमेटो केचप या फिर चाय के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। तो एक बार इसे बनाना तो बनता है। तो आई होप आप सभी को आज की मेरी ये रेसिपी पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक शेयर करें, नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मैं फिर मिलूँगी एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।